हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री के चैप्टर थर्ड electrochemistry यानी कि वैद्युत रसायन से जुड़े हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू की। और ये ऐसे एमसीक्यू हैं जो कि प्रीवियस ईयर में BHU BSc, BHU BSc nursing और जितने भी मेडिकल एग्ज़ाम हुए हैं, चाहे वो neet के एग्ज़ाम हो या फिर एम्स के हों या फिर जिपमर के हों, तो क्वेश्चन बहुत ही अच्छे और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो हमारा आज का सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित अर्धसेल के लिए मानक अपचयन विभव 298 केल्विन पर नीचे दिए गए हैं। The standard reduction potential at 298 kelvin for the following half cell are given. तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि जिंक का दिया हुआ है minus zero point seven six two, chromium का दिया हुआ है minus zero point seven four zero, वहीं हाइड्रोजन का दिया हुआ है जीरो और आयरन का दिया हुआ है plus zero point seven seven zero. तो आपको यहाँ पर बताना है कि इनमें से सबसे प्रबलतम अपचायक कौन है, which is the strongest reducing agent. तो जैसा कि आपने इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ पढ़ा होगा यानी कि विद्युत रासायनिक श्रेणी पढ़ा होगा, और उसमें आपने देखा होगा कि इस विद्युत रासायनिक श्रेणी में सबसे ऊपर की ओर होता है लिथियम, फिर बीच में होता है हाइड्रोजन और सबसे नीचे की ओर होता है फ्लोरीन। तो इस विद्युत रासायनिक श्रेणी में जो सबसे ऊपर की ओर होता है उसकी रिड्यूसिंग पावर सबसे अधिक होती है, यानी कि वह बेस्ट अपचायक होता है। और इस श्रेणी में जो सबसे नीचे की ओर होता है वह बेस्ट ऑक्सीकारक होता है। और जिस तत्व का मानक अपचयन विभव जितना अधिक माइनस होता है वह उतना ही अधिक अच्छा अपचायक होता है। इस बात को याद रखिएगा कि जिसका मानक अपचयन विभव जितना अधिक निगेटिव होता है वह उतना ही अधिक अच्छा अपचायक होता है। तो यहाँ पर आप क्वेश्चन में देख सकते हैं कि जो जिंक है उसका मानक अपचयन विभव सबसे अधिक ऋणात्मक है, यानी कि इसका मान दिया हुआ है minus zero point seven six two volt. और मैंने आपको अभी बताया कि जिसका मानक अपचयन विभव जितना अधिक ऋणात्मक होता है वह सबसे प्रबलतम अपचायक होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट है। आइए चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन है, किसी इलेक्ट्रोड पर एक पदार्थ के एक ग्राम तुल्यांक को निक्षेपित यानी कि डिपॉजिट करने के लिए आवश्यक विद्युत आवेश होगा। The electric charge for electrode deposition of one gram equivalent of a substance is. आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, ये चार ऑप्शन है, आपको राइट ऑप्शन बताना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में आपसे पूछा हुआ है कि किसी इलेक्ट्रोड पर एक पदार्थ के एक ग्राम तुल्यांक को निक्षेपित करने के लिए हमें कितना विद्युत आवेश चाहिए होगा।
आवेश चाहिए होगा एक एम्पियर प्रति सेकेंड, या फिर 96,500 कूलाम प्रति सेकेंड, या फिर एक एम्पियर प्रति घंटा, और या फिर एक मोल इलेक्ट्रॉनों पर आवेश। तो यहाँ पर आपके दिमाग में जो राइट ऑप्शन चल रहा होगा वो सेकंड ऑप्शन चल रहा होगा, क्योंकि यहाँ पर 96,500 कूलाम ये आपको एक फैराडे के बराबर दिख रहा होगा, लेकिन ये आपका राइट ऑप्शन नहीं है। आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन फोर। तो ऑप्शन फोर है एक मोल इलेक्ट्रॉन पर आवेश। तो ये हमारा राइट ऑप्शन क्यों है मैं आपको समझा देता हूँ। तो पहले हम बात करें कि एक मोल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, तो एक मोल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी six point zero two two into ten के पावर ट्वेंटी थ्री। और वहीं हम बात करें कि एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है, तो इस पर आवेश होता है one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन कुलाम। तो आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका वैल्यू आएगा nine six four eight seven coulomb, जो कि एक फैराड के बराबर होता है। तो ऊपर जो वैल्यू दिया हुआ है नाइन सिक्स फाइव हंड्रेड दिया हुआ है, तो ये गलत ऑप्शन है, आपका होना चाहिए nine six four eight seven coulomb. I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, सीसा संचायक बैटरी में एच टू एस ओ फोर का तुल्यांकी द्रव्यमान है। Equivalent mass of H two S O four in lead storage battery is. आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है फोर्टी नाइन, दूसरा ऑप्शन है ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव, तीसरा ऑप्शन है नाइन्टी एट और लास्ट ऑप्शन है वन नाइन्टी सिक्स। तो यहाँ पर पहले मैं आपको बता दूं कि जो इक्विवेलेंट मास होता है वो वेरिएबल होता है, लेकिन जो अणुभार होता है वो फिक्स होता है। जैसे कि अगर एच टू एस ओ फोर की बात करें तो इसका अणुभार 98 है तो ये फिक्स है, लेकिन अगर इक्विवेलेंट मास की बात करें तो ये वेरिएबल होगा, यानी कि ये परिवर्तनशील होगा। तो आइए मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। तो यदि हम एच टू एस ओ फोर की अभिक्रिया कराएं एन ए ओ एच से तो हमारा बनेगा N A two S O four और एच टू ओ। तो इस अभिक्रिया में देखेंगे तो जो एच टू एस ओ फोर है ये अपना जो दोनों हाइड्रोजन है वो रिलीज़ कर दे रहा है। तो इसका अगर हम तुल्यांकी भार निकालें यानी कि ई डब्ल्यू निकालें तो हो जाएगा अंठानवे बटे दो। तो 98 इसका अणुभार है और दो क्या है जो हाइड्रोजन विस्थापित हुए हैं। तो इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो आएगा यहाँ पर इक्विवेलेंट मास 49। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एच टू एस ओ फोर यहाँ पर अपने दोनों हाइड्रोजन को जब रिलीज कर रहा है तो यहाँ पर इक्विवेलेंट मास आया हुआ है 49। लेकिन आप नीचे वाले रिएक्शन में देख सकते हैं, यानी कि दूसरे रिएक्शन में देख सकते हैं कि जब H two S O four N A O H से अभिक्रिया किया हुआ है तो यहाँ पर केवल एक ही हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित किया यानी कि रिलीज़ किया हुआ है। तो इस केस में देखेंगे तो हमारा जो इक्विवेलेंट मास आएगा वो आएगा 98, क्योंकि 98 में हम 1 से डिवाइड करेंगे, एक इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि यहाँ पर केवल एक हाइड्रोजन रिलीज़ हुआ है। तो इन दोनों रिएक्शन से आपको समझ में आ गया होगा कि जो तुल्यांकी द्रव्यमान है यानी कि जो इक्विवेलेंट मास है वो वेरिएबल होता रहता है। तो अब हम बात करते हैं सीसा संचायक सेल की। तो सीसा संचायक सेल में जो एच टू एस ओ फोर होता है यह केवल 38% होता है, यानी कि 38% होता है, और यह केवल एक ही हाइड्रोजन को रिलीज़ करता है। तो जब ये एक हाइड्रोजन को रिलीज़ कर रहा है तो इसका इक्विवेलेंट मास कितना होगा, 98 होगा। तो इस हिसाब से हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है 98। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है, कॉपर सल्फेट विलयन में एक एम्पियर की धारा 16 मिनट व 5 सेकंड के लिए प्रवाहित की जाती है। एनोड पर एसटीपी पर मुक्त गैस के आयतन की गणना कीजिए। Calculate the volume of gas liberated at anode at STP during the electrolysis of copper sulphate solution by passing current of 1 ampere for 16 minute and 5 second. आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, आप चारों ऑप्शन देख सकते हैं, आपको इसका राइट आंसर बताना है। तो आइए देखते हैं कि इस क्वेश्चन को कैसे हम सॉल्व करेंगे। तो आप सभी ने फैराडे का प्रथम नियम पढ़ा होगा, तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि मोल की संख्या बराबर है I T upon ninety six thousand five hundred into V F. V F का मतलब है वैलेंसी फैक्टर, जिसे हम संयोजकता कारक कहते हैं। तो इस फार्मूले को आप याद रखो और इस फार्मूले के आधार पर हम किसी भी रिएक्शन के लिए मोल निकाल सकते हैं। बस यहाँ पर आपको वैलेंसी फैक्टर को पकड़ना है। तो वैलेंसी फैक्टर कैसे ज्ञात होगा, आइए इसको समझते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन में बोला हुआ है, एनोड पर अभिक्रिया हुई है, ठीक है, और यहाँ पर ऑक्सीजन गैस लिबरेट होगा। तो यहाँ पर रिएक्शन हमने लिखा हुआ है फोर ओ एच, जिससे कि ऑक्सीजन गैस लिबरेट हो रही है, plus two H two O plus four electron. तो एनोड पर यह अभिक्रिया होती है, जल का ओ एच माइनस जाता है, ऑक्सीजन बनता है, जल बनता है और चार इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। और ये कब होता है, जब हम कॉपर सल्फेट का विद्युत अपघटन करते हैं। तो इस कंडीशन में कैथोड पर कॉपर जमा होता है और एनोड पर ऑक्सीजन गैस निकलती है। अब इस क्वेश्चन में आपसे पूछा हुआ है कि जो एनोड पर गैस बन रही है उसका आयतन कितना होगा। तो आप पहले मोल ज्ञात कर लो, आपको ऑटोमेटिक आयतन पता चल जाएगा। कैसे होगा आइए समझते हैं। तो यहाँ पर मोल निकालना है, तो मोल के फार्मूले में देख सकते हैं ऊपर है I T, तो आई दे रखा है एक एम्पियर, तो यहाँ पर लिखेंगे एक। अब यहाँ पर टी क्या है, समय, तो समय हम सेकंड में निकालेंगे। फैराडे के नियम में समय को हम किसमें निकालेंगे, सेकंड में। अब सेकंड में बदलेंगे कैसे, यहाँ पर समय दिया हुआ है सोलह मिनट पाँच सेकंड, तो सोलह मिनट को सेकंड में बदलेंगे तो सोलह में हम साठ का गुणा करेंगे और प्लस पाँच सेकंड को जोड़ देंगे, तो हमारा हो जाएगा नाइन सिक्सटी फाइव सेकेंड। अब इसके बाद अपॉन में लिखेंगे नाइन सिक्स फाइव हंड्रेड। इसके बाद रखना है हमें वैलेंसी फैक्टर यानी कि संयोजकता कारक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार इलेक्ट्रॉन रिलीज हो रहे हैं एक मोल ऑक्सीजन से, तो यहाँ पर जो वैलेंसी फैक्टर है वो है चार। तो इसे अब जब सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद मोलों की संख्या आएगा वन अपॉन फोर हंड्रेड। अब हमें आयतन ज्ञात करना है, तो आयतन ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, मोलों की संख्या में बाईस हज़ार चार सौ का गुणा करेंगे। तो बाईस हज़ार चार सौ का गुणा करने का मतलब हुआ कि हमारा जो आयतन आएगा वो आएगा एम एल में। तो जब हम यहाँ पर एन की वैल्यू रख देते हैं एक बटे चार सौ, और जब इसको सॉल्व करते हैं तो हमारा आंसर आएगा छप्पन M L, fifty six M L. तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट है, तो यहाँ पर फिफ्टी एट एम एल दिया था, यहाँ पर होगा फिफ्टी सिक्स एम एल, तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट। तो दोस्तों ये था हमारा आज का पहला पार्ट। तो आपको electrochemistry से जुड़ा यह पार्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।